डियर स्टूडेंट, आज का टॉपिक है BA karne ke fayde। बहुत बड़ा टॉपिक है और बहुत ही ज़रूरी है आपको ये वीडियो देखना। यदि आप BA कर रहे हैं तो BA के क्या-क्या फ़ायदे हैं ये आपको ज़रूर जानना चाहिए। और साथ-साथ में यदि आप बारहवीं करके आ रहे हैं, यानी कि ट्वेल्थ कंप्लीट करके आ रहे हैं, तब अगर आप BA कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए क्या-क्या अवसर है, क्या-क्या इसके लाभ हैं, फ़ायदे हैं, मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। साफ शब्द में बोले तो जो BA होता है ये बारहवीं यानी कि ट्वेल्थ के बाद किया जाता है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट के बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, बारहवीं के बाद बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो BA करते हैं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट बीएससी करते हैं, कुछ बीकॉम करते हैं, ठीक है, कुछ बीसीए करते हैं, कुछ अपना टेक्निकल फील्ड में जाते हैं, यानी कि सब लोग अलग-अलग फील्ड में जाते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो हम बात करेंगे कि बारहवीं के बाद आप अगर BA कर रहे हैं तो उसके क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। तो सिर्फ बारहवीं के बाद ही आप BA नहीं कर सकते। मान लीजिए कि आप दो साल तीन साल छोड़ के अगर कर रहे हैं तब भी आप लोग BA कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि बी आ, सॉरी आपने बारहवीं किया 2024 में और दो साल छोड़ के आपने 26 में फिर 27 में BA किया, तब भी आप कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से फ़ायदे, बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। तो यहाँ पर हमने BA के कुछ महत्वपूर्ण जो ज़रूरी आपके लाभ हैं, जो फ़ायदे हैं, वो मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूंगा। हालांकि BA करने के बहुत सारे लाभ हैं और बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन जो मेजर हैं, जो मुख्य हैं फ़ायदे, जिनको आप कर सकते हैं और आप लोग उनमें ज़रा सा भी आपको समस्या नहीं आएगी, वो बेसिक फ़ायदे हम आपको बताने वाले हैं। क्योंकि आप हमारे जो चैनल से जुड़े हैं, लगभग लगभग सभी BA के छात्र जुड़े हैं, तो BA आप कर तो रहे हैं, फर्स्ट सेमेस्टर में होंगे, थर्ड में होंगे, फिफ्थ में होंगे, या फिर सेकेंड फोर्थ सिक्स, ठीक है, सेकेंड में होंगे, फोर्थ में होंगे, लेकिन आपको मालूम नहीं होगा कि हम BA तो कर रहे हैं लेकिन इसके फ़ायदे क्या-क्या हो सकते हैं, इससे हमारी नौकरी लग सकती है फिर नहीं लग सकती है, या फिर हमें, हम किस क्वालिटी के व्यक्ति साबित होंगे BA कर लेंगे, तो ये हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए ध्यान सुनेंगे। हालांकि यहाँ पर मैंने लिख दिया 2024 में, अगर आप 25 में कर रहे हैं, 26 में भी कर रहे हैं, 27 में भी कर रहे हैं, तब भी आप लोगों के लिए फ़ायदे मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा 2024 में BA करने के फ़ायदे। पहला जो मैंने खुद एक्सपीरियंस करके, मैंने खुद इस पर एनालिसिस करके भी लिखा है, उसके बाद बता रहा हूँ। तो पहला जो है फ़ायदा ये है कि पहली बात, आप अगर BA कर रहे हैं, आप चाहे आर्ट साइड से हो चाहे साइंस साइड से हो, बारहवीं में अगर आपने मान लीजिए आर्ट साइड से या फिर साइंस साइड से, तब भी आप BA कर सकते हैं बेसिक, ठीक है। ये जो है ध्यान से सुन लीजिए, तीन साल का होता है। आप सभी को मालूम है कि ज़्यादातर तीन ही साल का होता है, जितनी भी स्टेट यूनिवर्सिटी उसमें तीन ही साल का होता है BA, ठीक है। और तीन साल में आप लोगों को अब जब से सेमेस्टर प्रणाली लागू हो गई है तब से आप लोगों को, अ, तीन साल में छः बार परीक्षाएं देनी होती है, यानी कि एक साल में दो बार, ठीक है। हालांकि कहीं कहीं पर अभी भी, अ, सिस्टम जो है वो ईयरली है, एक ही बार पेपर देना पड़ता है, लेकिन जितनी भी उत्तर प्रदेश में यूनिवर्सिटी है वहाँ पर सब में साल में दो बार पेपर देना होता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे।
तो जब आप BA कर लेते हैं तो पहली बात तो आप ग्रेजुएट हो जाते हैं। कहने का मतलब आप स्नातक कंप्लीट करने के बाद एक आप आ, एक तरीके से कह सकते हैं कि आप लोग के अंदर ग्रेजुएट का जो डिग्री है वो आपको मिल जाती है, ठीक है। और ध्यान रखेंगे एक और बात यहाँ पर कि आप लोग, एक मिनट, और आप प्रोफेशनल कैटेगरी में आ जाते हैं, ठीक है। तो पहली बात आपके पास डिग्री हो गई, ठीक है, ये बहुत बड़ी बात होती है। कोई अगर इंटर किया है उसकी कंपेयर कर लीजिए, कोई ग्रेजुएट है तो उसका कंपेयर कर लीजिए, बहुत ही कम आ, मतलब कि उसको फ़ायदे मिलेंगे अगर बारहवीं करा रहेगा, लेकिन वही स्नातक कर लेगा तो बहुत सारे अपॉर्चुनिटी, बहुत सारे अवसर मिल जाते हैं। जिसमें से पहली बात, दूसरी पहली बात तो मैंने ग्रेजुएट हो जाते हैं, दूसरा है कम्युनिकेशन और पर्सनालिटी में सुधार आ जाता है, यानी एक दूसरे किसी से बात करने का तरीका, किसी के सामने पेश होने का तरीका, ठीक है, और किसी से इंटरव्यू जब होता है या फिर किसी चीज़ को आपको पेश करना है या फिर किसी चीज़ को आपको कोई एप्लीकेशन लिखना है, किसी के सामने पेश होना है, जाना है, बात करना है, तो ये सब आपके अंदर क्वालिटी आ जाती है अगर आप ग्रेजुएट हो जाते हैं तो, ठीक है, ग्रेजुएशन कर लेते हैं, ये फ़ायदा है, ठीक है। उसके बाद आपका जो तीसरा है वो बहुत ही बड़ा है, रोजगार के अवसर बढ़ जाते हैं, यानी कि जो नौकरी के हैं उनके चांस जो हैं, अपॉर्चुनिटी जो है बढ़ जाती हैं। तो BA करने में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आ जाती, बहुत सारे अवसर मिलते हैं, जिनमें से पहला जो है, हमने कुछ मेजर रखे हैं मुख्य जो आप कर सकते हैं हमारे छात्र। पहला कि आप टीचर बन सकते हैं, आप टीचर बन सकते हैं। टीचर का मतलब आप लोग सरकारी भी टीचर बन सकते हैं, प्राइवेट भी टीचर बन सकते हैं, ठीक है। अगर आप यही कहीं मान लीजिए, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही बड़ी बात यहाँ पर है। जैसे कि आप मान लीजिए कि एग्जाम्पल ग्रुप में बारहवीं कर रहे हैं, बारहवीं कर लेते हैं, तो अगर आप कहीं पढ़ाने जाएंगे तो आपकी वैल्यू इतनी नहीं होगी, लेकिन अगर वहीं पर BA करे रहेंगे तो हाँ कोई बोलेगा आपकी डिग्री क्या है, तो आप बोलेंगे हाँ BA कर रखे हैं हमने, ठीक है। तो आप सरकारी टीचर भी बन सकते हैं और प्राइवेट भी टीचर बन सकते हैं, ये भी बहुत ही मेजर अपॉर्चुनिटी है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद सेकेंड है, जैसे कि आप BA कंप्लीट कर रहे हैं तो आप टीचर बन सकते हैं, बेशक प्राइवेट हो सकते हैं, किसी को ट्यूशन पढ़ा सकते हैं। दूसरा है कि आप पुलिस में भर्ती हो सकते हैं, आप पुलिस में भर्ती हो सकते हैं, जैसे कि एसआई, ठीक है, एसआई का आप लोगों को जो सब इंस्पेक्टर होते हैं, ठीक है, इसकी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, क्योंकि इसमें क्या है ना, मांगते हैं, स्नातक मानते हैं, ठीक है, यानी कि आप BA कर रखे हैं, फिर कोई भी कोर्स कर रखे हैं स्नातक लेवल का बी बी एस सी, ठीक है, तो इसमें भी आपको बहुत बड़ी अवसर मिल जाती है। हालांकि कांस्टेबल वाले तो बारहवीं पास आते थे, लेकिन जो एस आई वाला आता है आ, उसमें आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेंगी क्योंकि आप स्नातक कर रखेंगे भी, तो ये बहुत बड़ी बात पुलिस में इसका काम आ जाता है, ठीक है। अगला है कि बैंकिंग सेक्टर में जॉब कर सकते हैं, तो बैंकिंग बहुत बड़ा सेक्टर है। अगर आप देखिए मेरे जानकारी के अनुसार अगर आप बारहवीं कर रखे हैं तो बारहवीं कर रखे तो आपको बैंक के सेक्टर में कोई भी जॉब नहीं मिलने वाली, क्योंकि बारहवीं में पास्ड जो है कोई नौकरी नहीं है बैंक में, प्यून या फिर चपरासी के अलावा, ठीक है। तो बैंकिंग सेक्टर में आप मैनेजर भी बन सकते हैं, ठीक है, और आप वहाँ के एग्जाम्पल के रूप में कह सकते हैं कि हालाँकि मैनेजर बनने के लिए तो आपको बी कॉम एम कॉम करना पड़ता है, लेकिन आप उनके नीचे जो फाइनेंशियल कैटेगरी के लोग होते हैं, जो लोन वोन देते हैं, उसमें ये आपको नौकरी मिल सकती है। और बैंकिंग सेक्टर में आपने सुना होगा कि बहुत सारी जो बैंकें और लोन बांटती हैं, ठीक है, तो उसमें वसूली का जो काम है, ठीक है, उसमें इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट मिलती है। बारहवीं पास नहीं लेते वो लोग। हमारे यहाँ वसूली के लिए अलग अलग बंधन बैंक से आते हैं, H D F C bank से आते हैं, को और एक और बैंक, एक दो बैंक और हैं, उनसे लोग मतलब कि वो लोग क्या समूह के माध्यम से पैसा बांटे हुए हैं, तो ग्रुप बना के तो उसमें क्या वसूली के लिए आते हैं। तो हमने पूछा था कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो उन्होंने बताया था कि बारहवीं पास पे आपको जॉब नहीं मिलेगी, लेकिन आप स्नातक कर रखे हैं, BA कर रखे हैं, बीएससी बीकॉम कर रखे हैं, तो आपको नौकरी मिल जाएगी। और वो प्राइवेट नौकरी होती है एचडीएफसी में और प्लस बंधन में, जिसकी सैलरी ठीक है तेरह हज़ार से शुरू होकर वो पच्चीस तीस हज़ार तक है, ठीक है, नॉर्मली। और अगर आप अच्छे पोस्ट पे जाएंगे तो और अच्छी आपको सैलरी मिलेगी। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ी। और अगला जो बात है वो है आप आईएएस बन सकते हैं। तो आप आईएएस, ठीक है, आईपीएस, कलेक्टर की तैयारी कर सकते हैं। हर एक जो स्टूडेंट है, हर एक जो ठीक है छात्र व छात्राएं हैं, सबका सपना होता है आईएएस और पीसीएस, ठीक है, आईएएस और आईपीएस, ठीक है। सभी का सपना होता है आईएएस, पीसीएस, आईपीएस और कलेक्टर बनने का, ठीक है। तो सबके बहुत ही ज़्यादा अलग अलग थिंक होती है भाई, जो ट्वेल्थ कर लेता है या फिर अच्छा खासा पढ़ने में है, ठीक है, या फिर कुछ सपने देखता है, तो वो ज़रूर एक बार चाहता है कि हम आईपीएस और आईएएस या कलेक्टर की तैयारी करें, ठीक है, सिविल सर्विस पे जाए कुल मिला के। ये बहुत ही स्टूडेंट का आ, जो है वो माइंड में घूमता रहता है और उनका सपना भी होता है। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको BA करने के बाद मिलती है। अगर आप BA कर लेते हैं तो आप आईएएस पीसीएस की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको आईएएस में जितने भी राजनीतिक चीज़ें हैं, सामाजिक चीज़ें हैं, भौगोलिक चीज़ें हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ों को ठीक है उसमें पढ़ना होता है, उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यही सब चीज़ें आपको BA में पढ़नी होती है, ठीक है, BA में यही सब होता ही है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। उसके बाद आप पीजी कर सकते हैं। तो पीजी का मतलब आप लोग समझते हैं, BA के बाद आप एमए कर सकते हैं, ठीक है, BA के बाद आप क्या कर सकते हैं, एमए कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप एमए नहीं करना चाह रहे हैं तो बहुत सारे पीजी में अन्य कोर्स हैं, उनको भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा आप लोगों के लिए अवसर है, ठीक है।
देन इसके बाद आपको बीएड की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, आप गवर्नमेंट टीचर बन सकते हैं, ठीक है। और साथ साथ में आप सभी प्रकार की सरकारी नौकरी की तैयारी कर सकते हैं व प्राइवेट नौकरी की तैयारी कर सकते हैं और उसमें ज्वाइन भी हो सकते हैं। तो BA करने के बाद बहुत सारी जो नौकरी होती हैं सरकारी, वो BA करने के बाद ही आपको मिलती हैं, ठीक है, यानी स्नातक आप कंप्लीट कर लेते हैं। और बहुत सारे प्राइवेट नौकरी होती है जो आप स्नातक यानी BA कंप्लीट होंगे तभी मिलेंगे। सरकारी में बहुत सारी नौकरी आ जाती हैं, आप लोग जानते हैं, ठीक है, और प्राइवेट में बहुत सारी नौकरी आती हैं जिनको आप लोग स्नातक के बाद ही कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग किसी कॉलेज में लेक्चरर बनना चाह रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे महाविद्यालय होते हैं, यूनिवर्सिटी होती हैं, ठीक है, उसमें अगर आप टीचर बनना चाह रहे हैं तो स्नातक का होना तो ज़रूरी है, कंपलसरी। ट्वेल्थ पास कोई नहीं लेता। ट्वेल्थ पास जैसे कि बेसिक टीचिंग ट्यूशन पढ़ाना बच्चों को छोटे से, ठीक है, तो उनमें काम आ जाता है। अगर आप कहीं कॉलेज में पढ़ाने जाएंगे या फिर किसी बड़े स्कूल में पढ़ाने जाएंगे तो आपको वहाँ पर स्नातक ज़रूर मांगा जाता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हैं आपको BA करने के बाद जो मिल जाती हैं। तो इसी में से आपका जो सपना है किसी न किसी एक का होगा ज़रूर, ठीक है। बाकी आप इन क्षेत्रों में अपना करियर बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है, अगर आप बनाते हैं तो। बाकी आपकी इच्छा है, ऑल the best आपके फ्यूचर के लिए। बाकी जो फ़ायदे थे, जो लाभ थे, वो मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किए। बाकी हालांकि और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन जो मेजर थे मेरी जानकारी के अनुसार मैंने प्रस्तुत किया। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।